तो फर्स्ट पार्ट में हमने देखा था कि एयर प्रेशर क्या होता है। जैसे कि एयर का अगर वेट होता है तो एयर प्रेशर भी होता है, जो हमें हमारे, अ, जो एटमॉस्फेयर होता है वहाँ पे दिखाई देता है। जैसे कि हमने एक एक्टिविटी देखी थी कि एक लैंटर्न में अगर हम कैंडल को जलाते हैं तो उसके कारण क्या होता है कि कैंडल के अराउंड लैंटर्न में जो भी एयर होती है वो गर्म हो जाती है, हल्की होती है और ऊपर की तरफ जाने लगती है, जिसके साथ साथ लैंटर्न भी ऊपर की तरफ जाने लगता है। तो बाकी की जो लेसन था उसमें हमने ये देखा था कि अगर टेम्परेचर बढ़ता है तो वहाँ पे हवा क्या हो जाती है, हल्की होती है और स्काई की तरफ जाने लगती है, जिसके कारण वहाँ पे प्रेशर्स जो है वहाँ पे हमें वैरी होते हुए दिखाई देते हैं। उसके बाद हमने दो यहाँ पे डायग्राम्स देखी थी, temperature zones and pressure belt कहाँ पे फॉर्म होते हैं, उनका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट भी हमने देखा था। तो आज हम देखेंगे इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट्स और जो भी बेल्ट्स थे पोलर हाई प्रेशर बेल्ट्स, ये किस तरीके से फॉर्म होते हैं और कहाँ तक फॉर्म होते हैं वो आज इस लेसन में हम देखेंगे। तो सबसे पहले हम देखेंगे equatorial low pressure belt. The sun rays can be perpendicular between the Tropic of Cancer and the Tropic of Capricorn, so the temperature is higher in this region. जो इक्वेटर होता है वहाँ पे अगर हम देखेंगे जो सनलाइट आती है वो परपेंडिकुलर आती है, जिसके कारण हीट वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा होती है। अगर हीट ज़्यादा है तो टेम्परेचर ज़्यादा होगा, जिसके कारण वहाँ की जो एयर होती है वो गर्म हो जाती है, उसके बाद वो एक्सपांड होती है and becomes lighter and moves toward the sky. Light हो जाती है, हल्की हो जाती है और फिर वो स्काई की तरफ जाने लगती है। As this process operates continuously, a low pressure belt gets formed in the central part of this region between the parallels 5 degree north and 5 degree south. फिर से हम डायग्राम देखेंगे तो आपको इजीली समझ में आ जाएगा। देखिए इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट आपको कहाँ पे दिख रहा है, यहाँ पे उसका लैटिट्यूडनल एक्सटेंट है 5 degree north to 5 degree south, जैसे कि आपको यहाँ पे दिखाई देगा। तो किस तरीके से ये लो प्रेशर, अ, फॉर्म होता है, क्योंकि हमें पता है अगर यहाँ पे सन है तो जो सन की लाइट होती है वो किस तरीके से आती है, यहाँ पे परपेंडिकुलर आती है, जिसके कारण इस रीजन में हमें क्या दिखाई देगा, टेम्परेचर हीट ज़्यादा होती है, टेम्परेचर बढ़ता है तो हवा वहाँ की गर्म होगी और गर्म हवा हल्के होने के बाद जो है स्काई की तरफ जाने लगती है, तो वहाँ पे हमें लो प्रेशर बेल्ट फॉर्म होते हुए दिखाई देगा। एयर जहाँ पे कम है वहाँ पे प्रेशर कम होता है, जिसे हमने फर्स्ट पार्ट में उसको डिस्कस किया था। नेक्स्ट है mid latitudinal high pressure belts किस तरीके से फॉर्म होते हैं। The heated air becomes lighter, start ascending and after reaching higher altitudes move toward the polar region. कि ये जब हवा ऊपर की तरफ जाने लगती है हल्के होने के बाद, तो हायर अल्टीट्यूड्स जहाँ पे होते हैं वहाँ पे वो पहुँच जाती है, moves towards the polar region, और उसके बाद जो है वो पोलर रीजन के तरफ जाती है।
Towards the north and the south pole. Polar region में कौन से जो south pole and north pole होते हैं। Due to low temperature at the higher altitudes the air cools down and becomes heavier. हमें पता है north pole and south pole जो है वहाँ पे टेम्परेचर काफ़ी कम होता है, माइनस में वहाँ पे माइनस डिग्री में वहाँ पे टेम्परेचर होता है, तो हवा भी कूल होती है, जिसके कारण जो गर्म हवा स्काई की तरफ गई थी वो क्या हो जाएगी, कूल हो जाती है और हेवियर हो जाती है। This heavier air descend down in both the hemisphere in the region between 25 degree to 35 degree parallels. तो यही जो हवा है कूल होने के बाद, हेवी होने के बाद कहाँ पे आती है, 25 टू 35 डिग्री लैटिट्यूडनल जो एक्सटेंट आपको दिया है, जैसे कि आपको यहाँ पे दिख रहा है दोनों भी हेमिस्फीयर में, क्योंकि यहाँ पे अगर हम देखेंगे दोनों पोल्स जो है यहाँ पे हवा आने के बाद कूल हो जाएगी और जो नीचे की तरफ आती है 25 डिग्री टू 35 के बीच में, तो वहाँ पे हमें mid latitudinal high pressure belt दिखाई देंगे। क्योंकि हवा अगर हल्की हो जा, हवा जब ठंडी होती है, कूल होती है, वो तो हेवी हो जाती है, तो वो अर्थ सरफेस पे आने लगती है और जिस रीजन में वो आती है वहाँ पे टेम्परेचर कम है, हवा ज़्यादा हो जाती है, कूल हो जाती है, हेवियर हो जाती है, तो वहाँ पे एयर प्रेशर जो है काफ़ी बढ़ जाता है, जिसके कारण mid latitudinal high pressure belt वहाँ पे फॉर्म होते हैं। नेक्स्ट देखेंगे, This lead to the formation of high pressure belts in these parallels of latitudes in both the hemisphere. दोनों हेमिस्फीयर में होगा। This air is dry, hence the region does not get rainfall. और इसके कारण वहाँ पे जो है रेनफॉल नहीं होता है। Consequently, most of the hot desert on the earth are found in this region. तो 4.2 भी अगर हम फिर से देखेंगे तो मोस्ट ऑफ जो रीजन यहाँ पे दिए हुए हैं हमें, तो यहाँ पर ही हमें क्या दिखाई देंगे, डेजर्ट जो होते हैं वो दिखाई देंगे। कौन से रीजन में, mid latitudinal high pressure belt जो फॉर्म होते हैं यहाँ पर ही हमें डेजर्ट्स ज़्यादा दिखाई देंगे। तो उसके पीछे रीज़न भी आपको दिया है, क्योंकि वहाँ पे क्या होगा, एयर जो है ड्राई होगी और रेनफॉल वहाँ पे कम होगा, जिसके कारण वहाँ पे क्या होगा कि डेजर्ट फॉर्म होते हैं हाई प्रेशर बेल्ट में। नेक्स्ट है सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट्स किस तरीके से फॉर्म होते हैं। Due to earth curvature the area between two parallel gets reduce as we move towards the poles. जैसे जैसे हम पोल की तरफ आने लगेंगे उस तरीके से पैरेलल्स जो होती है उनकी जो लेंथ है वो कम हो जाएगी। क्यों? क्योंकि अर्थ क्या है, कर्व शेप में है, मीन्स राउंड शेप में होती है, जिसके कारण पोल की तरफ जब आएँगे हम तो पैरेलल्स जो होती है वो छोटी हो जाती है। This results in lesser friction of the air with the earth surface, जिसके कारण जो है पोलर रीजन की तरफ अगर हम आते हैं तो एयर जो अर्थ जो है रोटेट होता है, जिसके कारण भी यहाँ पे क्या होगा कि हवा का फ्रिक्शन कम हो जाता है। Air in this region is thrown out because of this reduce friction. Friction reduce होता है, जिसके कारण जो है हवा इस एरिया में क्या होती है, थ्रोन होती है। And also because of the earth rotational motion, rotational motion है जिसके कारण हवा बाहर की तरफ फेंकी जाती है। This lead to the development of a लो प्रेशर बेल्ट, जिसके कारण क्या होते हैं वहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट फॉर्म होते हैं। This condition is observe in the area between 55 degree and 65 parallel in both the hemisphere. तो डायग्राम में अगर हम देखेंगे तो कहाँ पे हमें sub polar low pressure belt form होते हुए दिखाई देंगे, तो यहाँ पे 55 टू 65 डिग्री यहाँ पर और यहाँ पर भी दोनों हेमिस्फीयर में हमें दिखाई देगा सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट। और क्यों फॉर्म होते हैं, देखिए अर्थ का जो सर, अर्थ का जो शेप है वो इस तरीके से है, कर्व शेप है, जिसके कारण क्या होगा कि जो हम इस तरीके से पैरेलल नीचे तरफ मीन्स पोल की तरफ जैसे जैसे आते जाएँगे तो पैरेलल आप देखिए आपको समझ में आएगा कि पैरेलल्स में हमें डिफरेंस दिखेगा, यहाँ पे कम कम होता जाएगा। तो इसके कारण भी क्या होता है, जो अर्थ सरफेस है उसके साथ साथ जो हवा होगी उसका फ्रिक्शन कम होता है। और दूसरा एक रीज़न यहाँ पे क्या होगा कि अर्थ रोटेट करती है, तो अर्थ जब रोटेट होती है तो ये हवा क्या हो जाएगी, बाहर की तरफ थ्रो होती है, तो वहाँ पे हवा ज़्यादा रहेगी क्या, या फिर हवा का फ्रिक्शन वहाँ पे ज़्यादा होगा क्या, नहीं, जिसके कारण हवा वहाँ पे कम है तो उसका प्रेशर भी कम होगा और फिर सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट वहाँ पे फॉर्म होते हुए दिखाई देंगे। Polar high pressure belt, high pressure belt polar region में किस तरीके से फॉर्म होते हैं? In both the polar region the temperature is below zero degree Celsius throughout the year. पूरे साल भर में वहाँ पे अगर हम देखेंगे तो ज़ीरो से भी कम टेम्परेचर वहाँ पे होता है। Hence air the air is cold, तो हवा कैसी होती है, कोल्ड होती है, ठंडी होती है। As a result high pressure belts get form. Temperature बिल्कुल ही वहाँ पे कम होता है, माइनस में होता है, जिसके कारण वहाँ पे हवा क्या होती है, ठंडी होती है, और उसके कारण वहाँ पे क्या होगा, प्रेशर जो है काफ़ी ज़्यादा होता है। And these are called polar high pressure belts. They generally occupy the area between 80 degree and 90 degree parallels in both the hemisphere. दोनों भी हेमिस्फीयर में पोल रीजन में हमें हाई प्रेशर बेल्ट फॉर्म होते हुए दिखाई देगा। यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो यहाँ पे नॉर्थ एंड साउथ दोनों भी पोल की यहाँ पे हमें high pressure belt, polar high pressure belt form होते हुए दिखाई देंगे, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर कम होता है जिसके कारण हवा कूल होती है एंड वहाँ पे प्रेशर जो है काफ़ी ज़्यादा होता है हवा में, उसके कारण वहाँ पे हाई प्रेशर बेल्ट फॉर्म होते हैं। The duration and the intensity of sunrise varies during particular period of the year in both the hemisphere. तो इंटेंसिटी जो होती है या फिर जो ड्यूरेशन होता है सनरेज का, ये हर एक रीजन में क्या होगा, अलग होता है दोनों भी हेमिस्फीयर में। As a result the location of the temperature zones and the pressure belts depend on the sun's heat also vary. तो इसके कारण अगर हम देखेंगे कि जो प्रेशर बेल्ट है वो वैरी क्यों होते हैं या फिर टेम्परेचर जोन होते हैं ये वैरी क्यों दिखाई देते हैं हमें, वहाँ पे डिफरेंट क्यों दिखाई देते हैं, क्योंकि वहाँ पे जो आने वाली सनराइज, सनलाइट जो होती है, सनराइज जो होती है वो अलग है, उनके कारण मिलने वाली हीट भी क्या होती है, अलग होती है हर एक प्रेशर में। This change is of the order of 5 degree to 7 degree towards north in Uttarayan and 5 degree to 7 degree south in Dakshinayan. जैसे कि उत्तरायण और दक्षिणायन आपको पता होगा। This is called the oscillation of pressure belts. तो इसे ही क्या कहा जाता है, ऑक्सिलेशन ऑफ प्रेशर बेल्ट्स कहा जाता है।
ऑलवेज रिमेंबर में हम देखेंगे the major difference between the temperature zones and pressure belts is that the temperature zones are continuous and are spread from the equator to the poles from torrid to frigid. अगर टेम्परेचर जोन वाला अगर हम डायग्राम देखेंगे तो हमें दिखाई देगा कि इस तरीके से क्या हुआ है, स्प्रेड हुए हैं जोन। अगर इक्वेटर यहाँ पे है तो इक्वेटर की यहाँ से यहाँ तक zero degree to twenty three degree thirty minutes तक अगर हम देखेंगे तो टेम्परेचर टेम्परेट जोन है, उसके बाद फ्रीजिड जोन है, ये ज़्यादा क्या हुए हैं, फैले हुए, स्प्रेड हुए हुए हमें दिखाई देंगे। उसके बाद हम देखेंगे कि pressure belts are not continuous and areas of high and low pressure are found in a different regions from the equator to the poles. तो high and low pressure belt जो है यहाँ पे अलग अलग फॉर्म होते हुए हमें दिखाई देंगे। अगर इक्वेटर से हम देखेंगे स्टार्टिंग से, तो इक्वेटर में अगर हम देखेंगे तो हमें लो प्रेशर बेल्ट दिख रहा है यहाँ पे, और अगर थोड़ी सी ऊपर की तरफ जाते हैं तो वहाँ पे हमें हाई प्रेशर बेल्ट दिख रहा है, again low pressure, again high pressure, इस तरीके से प्रेशर बेल्ट जो है हमें कंटिन्यूअस नहीं दिखाई देते, जैसे कि टेम्परेचर जोन्स हमें दिखाई देते हैं। नेक्स्ट हम इफेक्ट्स देखेंगे। Air pressure has the following effects. तो एयर प्रेशर के कारण जो है कौन से इफेक्ट हमें दिखाई देंगे, तो ओरिजिन ऑफ विंड्स, जो विंड्स होते हैं, विंड्स ज़्यादा या फिर कम हमें दिखाई देते हैं, तो इनका मेन रीज़न क्या होता है कि एयर प्रेशर के कारण। जनरेशन ऑफ स्टॉर्म्स, जो स्टॉर्म्स जनरेट होते हैं वो भी किसके कारण होंगे, एयर प्रेशर के कारण। कन्वेंशनल टाइप ऑफ रेन, जो रेन होती है उसके लिए भी एयर प्रेशर, जैसे कि अगर हम देखते हैं कि हाई प्रेशर बेल्ट फॉर्म होने लगे हैं जिसके कारण अभी रेन ज़्यादा होगी, ऐसे हम न्यूज़ में सुनते हैं। Air pressure affects the breathing activity too. तो जहाँ पे एयर प्रेशर कम होगा, लो होता है, तो वहाँ पे ब्रीदिंग करने के लिए हमें ऑक्सीजन नहीं मिल पाता है, तो वहाँ पे ब्रीदिंग एक्टिविटी भी अफेक्ट हो जाती है। नेक्स्ट अगर हम देखेंगे isobar. The line that joins the places of equal pressure on the map is called an isobar. तो अगर हम मैप में देखेंगे जहाँ पे इक्वल प्रेशर होता है और उन प्लेसेस को अगर हम लाइन से ज्वाइन करते हैं तो उसे कहा जाता है आइसोबार। नेक्स्ट पेज पे देखिए आपको ये डायग्राम दिया है, distribution of annual average pressure in the world, value of air pressure in millibars. तो यहाँ पे अगर हम देखेंगे कि इक्वल जो एयर प्रेशर अगर दो प्लेसेस पे होता है तो उसे ज्वाइन करने वाली जो लाइन होती है उन्हें कहा जाता है आइसोबार। जैसे कि अगर हम देखेंगे कि हमें पहले जो हमें प्रेशर बेल्ट्स वाला डायग्राम दिया था तो किस तरीके से था कि इक्वेटोरियल लो प्रेशर में यहाँ पे लो प्रेशर बेल्ट्स फॉर्म होंगे। उसके बाद अगर हम देखेंगे तो मिड लैटिट्यूडनल जो यहाँ पे है, यहाँ पे high pressure belt, sub polar low pressure belts and polar high pressure belt. तो इस तरीके से हमें क्या दिखाई देंगे, ये प्रेशर बेल्ट्स दिखाई देंगे। और जहाँ पे जिन प्लेसेस पे सेम क्या होगा, इक्वल अगर एयर प्रेशर होता है तो उनको जोड़ने वाली जो लाइन होती है, जैसे कि ब्लू कलर की अगर हम लाइन देखेंगे तो इन लाइन को क्या कहा जाएगा, आइसोबार कहा जाएगा।
तो यहाँ पे आपको दिया है observe the map given above and study the distribution of air pressure, consider the following points. तो इन सारे पॉइंट्स को हमें क्या करना है, देखना है। तो फर्स्ट पॉइंट आपको दिया है the nature of the isobar. तो जो आइसोबार आपको दिए हैं तो वो आप उनका नेचर किस तरीके से दिखाई देगा, तो सेम नेचर रहेगा दोनों भी हेमिस्फीयर में। और उसके बाद अगर हम देखेंगे कि मिली बार एयर प्रेशर जो होता है उसे मेजर करने के लिए यूनिट यूज़ किया जाता है मिली बार। तो ये जो आइसोबार होते हैं ये टू टू फोर मिली बार के इंटरवल से बनाए जाते हैं और ये एक दूसरे को क्रॉस नहीं करते। अगर आप देखोगे ब्लू कलर की जो लाइंस आपको दी हुई है तो आपको कहीं पर भी वो क्रॉस होते हुए नहीं दिखाई देंगी। तो ये उनका नेचर होता है। High and low pressure belts and their latitudinal position अगर हमें देखने हैं तो जो पहले हमें डायग्राम दिया है प्रेशर बेल्ट वाला, तो वहाँ पे हमने देखा है कि किस तरीके से लैटिट्यूडनल पोजीशन होता है हर एक बेल्ट का। The direction of the isobars and the distance between successive isobars over ocean and continents. अगर आप मैप को ऑब्जर्व करोगे तो आपको समझ में आ जाएगा। अगर ओशन में अगर हम देखेंगे कि आइसोबार्स जो है उनका डायरेक्शन या फिर उनमें डिस्टेंस हमें अलग दिखाई देगा, एंड कॉन्टिनेंट्स में अगर हम देखेंगे कि डायरेक्शन उनका या फिर उनकी जो, अ, डिस्टेंस दोनों दो आइसोबार्स के बीच में डिस्टेंस है वो अलग हमें दिखाई देगा। Comparison of the isobars in the northern and southern hemisphere. अगर नॉर्थन एंड साउथर्न हेमिस्फीयर में अगर हम देखेंगे तो वहाँ पर भी हमें कंपैरिजन दिखाई देगा, क्योंकि देखिए विंड्स जो होते हैं वो क्या करते हैं, लो प्रेशर के अराउंड एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में घूमते हैं नॉर्थन हेमिस्फीयर में। तो उस टाइम हमें क्या दिखाई देगा कि साउथर्न हेमिस्फीयर में अगर हम देखेंगे तो जो एयर ब्लो होती है वो हमें क्लॉकवाइज दिखाई देंगी। तो ये कंपैरिजन हमें दिखाई देगा, डिफरेंसेस हमें नॉर्थन एंड साउथर्न हेमिस्फीयर में दिखाई देगा। अगर आप डायग्राम भी यहाँ पे ठीक से देखोगे तो भी आपको डिफरेंसेस नजर आ जाएंगे। ऑलवेज रिमेंबर में हमें दिया है air pressure is measure in units of millibars के एयर प्रेशर को मेजर करने के लिए कौन सा यूनिट यूज़ किया जाता है, मिलीबार्स। तो ये आपको याद रखना है, आपको फिल इन द ब्लैंक्स में भी आ सकता है या फिर आपको ये पता होना चाहिए क्योंकि आगे भी आपको काम आ सकता है। For this an instrumental called barometer is use, और इसके लिए जो इंस्ट्रूमेंट यूज़ किया जाता है उसे कहा जाता है बैरोमीटर, जिसका आपको पिक्चर यहाँ पे दिया है कि इस तरीके से इंस्ट्रूमेंट होता है जिसे यूज़ किया जाता है एयर प्रेशर मेजर करने के लिए। The air pressure at the earth surface is measure with this instrument. तो अर्थ सरफेस पे कितना एयर प्रेशर है उसको मेजर करने के लिए बैरोमीटर को यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट हम देखेंगे डू यू नो में all things in and on the earth stay earth bound because of the earth gravity. जैसे हमें पता है कि अर्थ सरफेस पे जो भी चीज़ें होती है या फिर हम लोग भी अर्थ के ऊपर रहते हैं तो किसके कारण, अर्थ की ग्रेविटी के कारण, ग्रेविटेशनल फोर्स के कारण, फोर्स के कारण। This includes air which in the gaseous form. तो एयर जो होती है वो भी गैसेस फॉर्म में ही हमें दिखाई देती है। Due to the earth gravity air is pull to the earth surface, कि ग्रेविटी के कारण एयर भी क्या करती है, अर्थ के तरफ पुल होती है, खींची जाती है। That is why air pressure is maximum at sea level, जिसके कारण सी लेवल पे अगर हम देखेंगे तो एयर प्रेशर काफ़ी ज़्यादा होता है, मैक्सिमम होता है। Note that air exert pressure on everything and everyone including us. तो हर एक चीज़ पे क्या होता है, एयर प्रेशर होता है।
It is believed that the weight of the air column on any one person's head amounts to thousand kg कि अगर हम खड़े हैं, हमें पता नहीं है कि हमारे सर के ऊपर कुछ है क्या नहीं, लेकिन सिर्फ हवा है, तो उस हवा का प्रेशर अगर हम मेजर करेंगे तो कितना होता है, थाउजेंड के जी इतना होता है, लेकिन वो हमें फील नहीं हो पाता है। तो उसके पीछे भी रीज़न है, ग्रेविटेशनल फोर्स होता है और हमारी बॉडी भी क्या करती है, प्रेशर एग्जर्ट करती है, जिसके कारण जो है हमें वेट फील नहीं होता है। लेकिन हर एक चीज़ के ऊपर क्या होता है, एयर प्रेशर ज़रूर होता है। तो I hope student आपको जो ये लेसन दिया है एयर प्रेशर, इसके सारे कंसेप्ट ईजिली समझ में आ चुके हो।